हेलो दोस्तों हम आपको एक बहुत ही अच्छा खोबसुत नियार दिखाने जा रहे है यह देखो यहां पर समुंदर है समुंदर के ओपर बादल है और जैसे यह बादल पहले जब कुछ समय पहले यह पूरे आसपास के एरी में चाय हुए थे अब सिर्फ वहां तक रह गए जहां जहां पानी है पहले ऐसे था कि जैसे की इधर है यह और पहाड़ों की पीच में आपको नजर आ रहे होगे जब सुबह हम उठे सुर्ज निकलने से पहले तब यह बिल्कुल एक प्लेइन था कि इसकी इक चीज नजर आ रही थी कोई ढूंद नहीं थी कोई बादल न अंदकार से रोशनी की और बढ़ने लगा अंदकार को चीरते हुए रोशनी पैदा करता गया तो वेसे वेज़े ही जो समंदर के ऊपर से जो बादल बने हुए थे वो भी अब होली होली करके जैसे स्वज उपर बढ़ रहा है और बादल भी हो यहां से उड़कर ऊपर आस आसमान को देखोगे तो आसमान बिल्कुल एक अपनी पुरानी मोमेंट में है जो सुबह की मोमेंट में होता है तो आपको कहीं पर भी आसमान में बादल नजर नहीं आ रहे तो अभी यह बादल नीचे से उपर की और होली होली जाना सुरू होएंगे और तब हम कहेंगे ज तो मुझे लगा जितना मुझे जानकारी है और जितना पता है आप लोगों को साथ डिसकस कर सकूँ क्योंकि जो भी ग्यान है ये मेरा कोई किताबी ग्यान नहीं है सिर्फ एक अपना खुद का एक अनुभव है और मैं यह भी नहीं कहता कि यही सही है